हाय, ayana lifestyle में आप सबका स्वागत है। आज हम नेक्स्ट ट्यूटोरियल पे आ गए हैं। ये डिज़ाइन गर्ल्स का cardigan pattern है। इस डिज़ाइन में जाली और केबल दोनों है। इस डिज़ाइन के पीछे के हिस्से में एक सौ दस फंदे डले हैं और आगे के दोनों हिस्सों में साठ साठ फंदे डले हैं, जिसमें से पाँच पाँच फंदों की बटन पट्टी है। ध्यान दें, आज का डिज़ाइन हमारा ग्यारह ग्यारह फंदों के मल्टीपल में बनाया जाएगा। अगर आप भी ये ट्विस्ट एंड जाली डिज़ाइन बनाने में इंटरेस्टेड है तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें। अब हम चलते हैं सीधा ट्यूटोरियल पे। ये सैम्पल हम आपको तैंतीस फंदों में डाल के दिखा रहे हैं और सोलह सिलाई में जाके ये डिज़ाइन हमारा ओवर हो जाएगा। पहली सिलाई सीधी तरफ से सीधी बुनी जाएगी। शुरू के दस फंदों पे हमारी केबल है। पहला फंदा सीधा बुनेंगे, फिर ऊन आगे लाके एक फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर ऊन पीछे ले जाके तीसरा फंदा सीधा, फिर ऊन आगे लाके चौथा फंदा उल्टा, फिर ऊन पीछे ले जाके पांचवा फंदा सीधा बुनेंगे और छठा फंदा भी हम सीधा ही बुनेंगे। इसके बाद ऊन आगे लाके सातवां फंदा उल्टा, फिर ऊन पीछे ले जाके आठवां फंदा सीधा, फिर ऊन आगे लाके नवा उल्टा और ऊन पीछे ले जाके दसवां सीधा। और आप देख सकते हो ये दस फंदे हमारे केबल के हो गए हैं। इसके बाद ऊन आगे लाके जाली डालेंगे। देखिए, हमने ऊन आगे लाते हुए उसको इस तरह से घुमा दिया तो यहाँ पे हमारी जाली पड़ गई। अब इसके बाद एक फंदा हम उल्टा बुन देंगे। इसके बाद हम ऊन अपने तरफ ही रखेंगे और डिज़ाइन को हम वापस से रिपीट करेंगे, यानी कि यहाँ से हमें डिज़ाइन को रिपीट करना होगा। तो एक फंदा हमने यहाँ पे सीधा बुना, इसके बाद ऊन आगे ला के दूसरा फंदा उल्टा बुना, फिर ऊन पीछे ले जाके तीसरा फंदा सीधा, फिर ऊन आगे ला के चौथा फंदा उल्टा। इसके बाद ऊन पीछे ले जाके पांचवा फंदा सीधा बुनेंगे, फिर छठा फंदा भी हम सीधा ही बुनेंगे, फिर ऊन आगे लाके सातवां उल्टा, फिर ऊन पीछे ले जाके आठवां फंदा सीधा, फिर ऊन आगे लाके नवा फंदा उल्टा और ऊन पीछे ले जाके दसवां फंदा सीधा। इस तरह से दस फंदों को उल्टा सीधा बुनने के बाद हम वापस जाली डालेंगे। इसके लिए हम ऊन को इस तरह से लपेटेंगे और एक फंदा उल्टा बुन देंगे, फिर ऊन को अपने तरफ ही रखेंगे और वापस पहले फंदे से पूरी सिलाई को रिपीट करेंगे, यानी कि दस फंदे उल्टे सीधे बुनेंगे। और इस तरह से जैसे हमने शुरू के फंदे बुने थे वैसे ही हम इन फंदों को भी बुनते जाएंगे। इस तरह से आप देख सकते हो हमारी पहली सिलाई ऑलमोस्ट ओवर होती है। इस सिलाई को कंप्लीट करने के बाद हम आते हैं दूसरी उल्टी सिलाई पर। दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से प्लेन उल्टी बुनी जाएगी। उल्टी सिलाई बुनते वक्त हमेशा ध्यान रखें सिलाई का मुंह आपके अंदर की तरफ रहे। इस सिलाई में हमें कोई भी डिज़ाइन नहीं डालना, इसे हमें प्लेन उल्टा बुनते जाना है। इस सिलाई को बुनते वक्त एक और बात का ध्यान रखें। देखिए, जो हमने पहली सिलाई में जाली के फंदे बढ़ाए थे, इन फंदों को भी हमें उल्टा बुनना होगा।
और इस तरह से हमारी दूसरी उल्टी सिलाई भी ओवर होती है। इस सिलाई को कंप्लीट करने के बाद हम आते हैं तीसरी सीधी सिलाई पर। इसमें पहला फंदा सीधा बुनेंगे, फिर ऊन आगे लाके दूसरा फंदा उल्टा बुनेंगे, फिर ऊन पीछे ले जाके तीसरा फंदा सीधा, फिर ऊन आगे लाके चौथा फंदा उल्टा, फिर ऊन पीछे ले जाके पांचवा फंदा सीधा, फिर छठा फंदा भी सीधा बुनेंगे, फिर ऊन आगे लाके सातवां फंदा उल्टा, फिर ऊन पीछे ले जाके आठवां सीधा, फिर ऊन आगे लाके नवा उल्टा, फिर दसवां सीधा। इस तरह से दस फंदे उल्टे सीधे बुनने के बाद ध्यान दीजिए हमारी जाली आ गई है, तो हम ऊन को उसी तरह से लपेटेंगे और तीन फंदे उल्टे बुन देंगे। इसके बाद वापस जाली डालने के लिए ऊन हम अपने तरफ ही रखेंगे और फिर दस फंदे उल्टे सीधे बुन देंगे। और इस तरह से दस फंदे उल्टे सीधे बुनने के बाद ध्यान दीजिए हमारी वापस जाली आ गई है, तो हम ऊन को वापस इस तरह से सिलाई पे लपेटेंगे और जाली डालेंगे और फिर तीन फंदे उल्टे बुन देंगे। इसके बाद वापस जाली डालने के लिए हम ऊन को आगे ही रखेंगे और फिर वापस दस फंदे उल्टे सीधे बुन देंगे। इस तरह से हमारी तीसरी सीधी सिलाई ओवर होती है। इस सिलाई को कंप्लीट करने के बाद चौथी सिलाई आपको वापस दूसरी सिलाई के जैसे उल्टी बनानी होगी। अब हम आते हैं पांचवी सीधी सिलाई पर। इस सिलाई में भी शुरू के दस फंदे उल्टे सीधे बुनेंगे और इस तरह से दस फंदे उल्टे सीधे बुनने के बाद हमारी जाली आ गई है, तो अब हम ऊन को इस तरह से सिलाई पे आगे लाके लपेटेंगे और पांच फंदे उल्टे बुन देंगे। इसके बाद हम ऊन को आगे ही रखेंगे और वापस से रिपीट करेंगे, यानी कि दस फंदे उल्टे सीधे बुनेंगे।
और इस तरह से दस फंदे उल्टे सीधे बुनने के बाद ध्यान दीजिए हमारी जाली आ गई है। तो हम ऊन को वापस आगे लाके इस तरह से सिलाई पे लपेटेंगे और पांच फंदे उल्टे बुन देंगे। इसके बाद ध्यान दें हम ऊन को आगे ही रखेंगे जाली डालने के लिए और एक फंदा सीधा बुन देंगे। इस तरह से हमारे यहाँ पे एक फंदा बढ़ गया है। इसके बाद वापस ऊन आगे लाके एक फंदा उल्टा और इसी तरह से दस फंदे उल्टे सीधे बुनते जाएंगे। और इस तरह से हमारी पांचवी सीधी सिलाई भी ओवर होती है। इस सिलाई को कंप्लीट करने के बाद छठी सिलाई आपको दूसरी सिलाई के जैसे उल्टी बनानी होगी। अब हम आते हैं सातवीं सीधी सिलाई पर। इस सिलाई में शुरू के दस फंदे उल्टे सीधे बुने जाएंगे। और इस तरह से दस फंदे उल्टे सीधे बुनने के बाद हमारी यहाँ पे जाली आ गई है। तो हम ऊन आगे लाके इस तरह से जाली डालेंगे और सात फंदे उल्टे बुन देंगे। इसके बाद ऊन आगे रखते हुए दस फंदे हम उल्टे सीधे बुनेंगे। इस तरह से दस फंदे उल्टे सीधे बुनने के बाद हमारी जाली आ गई है। तो ऊन को हमने इस तरह से सिलाई पे लपेटा और सात फंदे उल्टे बुन दिए। इसके बाद ऊन आगे रखते हुए ध्यान दीजिए हमने यहाँ पे जाली डाली और वापस दस फंदे उल्टे सीधे बुने। और इस तरह से हमारी सातवीं सीधी सिलाई ओवर होती है। इस सिलाई को कंप्लीट करने के बाद आठवीं सिलाई आपको दूसरी सिलाई के जैसे बनानी होगी। अब हम आते हैं नवी सीधी सिलाई पर। स्क्रीन पे बहुत ध्यान से देखिएगा, शुरू के जो दस फंदे हैं उन पे हमें केबल डालनी है। इसके लिए हम इन फंदों को सिलाई पर इस तरह से उतारेंगे। इसके बाद छठा, सातवां, आठवां, नवां, दसवां फंदा हम आगे से सिलाई पे चढ़ाएंगे और पाँचवा, चौथा, तीसरा, दूसरा और पहला फंदा हम उल्टे हाथ के सिलाई पे ले जाएंगे। अब इसके बाद फंदों को इस तरह से ट्विस्ट करते हुए हम बाकी के बचे हुए फंदे यानी कि दसवां फंदा, नवा फंदा, आठवां फंदा, इसके बाद सातवां फंदा और छठा फंदा उल्टे हाथ के सिलाई पे चढ़ा लेंगे। इसके बाद ऊन को हम आगे ही रहने देंगे और दस फंदे उल्टे सीधे बुनेंगे। तो पहला फंदा हमने सीधा बुना, इसके बाद ऊन आगे लाके दूसरा फंदा हम उल्टा बुनेंगे। इसके बाद ऊन पीछे ले जाके तीसरा फंदा हम सीधा बुनेंगे। थोड़े से फंदे यहाँ पे टाइट हो गए हैं तो हम धीरे धीरे बुनते जाएंगे। फिर ऊन आगे लाके चौथा फंदा उल्टा, फिर ऊन पीछे ले जाके पांचवा फंदा सीधा, फिर छठा फंदा भी हम सीधा ही बुनेंगे। इसके बाद ऊन आगे लाके सातवां फंदा हम उल्टा बुनेंगे, फिर ऊन पीछे ले जाके आठवां फंदा सीधा बुनेंगे, फिर ऊन आगे लाके नवा फंदा उल्टा, फिर ऊन पीछे ले जाके दसवां फंदा सीधा। इस तरह से हमने दस फंदों को उल्टा सीधा बुन दिया। अब ध्यान दीजिए यहाँ पे हमारी केबल डल चुकी है। इसके बाद जाली देखिए, एक दो तीन चार, चार जालियाँ हमने डाल दी है। अब इसके बाद बहुत ध्यान से देखिएगा, इस फंदे को हम इस तरह से उतारेंगे राइट हैंड साइड के सिलाई पे और उसके बाद इसे यूँ ट्विस्ट करते हुए वापस उल्टे हाथ के सिलाई पे चढ़ा देंगे और इसके बाद दो फंदों का एक फंदा कर देंगे। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हमने पहले जाली डाल के फंदों को बढ़ाया था, अब हम घटाएंगे। इसके बाद हम ऊन आगे लाके पांच फंदे उल्टे बुनेंगे और इस तरह से पांच फंदे उल्टे बुनने के बाद ध्यान दीजिए, ये फंदा और जाली वाला फंदा, इन दोनों फंदों का एक फंदा हम आगे से करेंगे। इसके बाद हम ऊन पीछे ले जाएंगे और दस फंदों को हम वापस सिलाई पर से उतारेंगे। और जो हमने आपको नवी सिलाई के शुरुआत में बताया था उन्हीं स्टेप्स को हम रिपीट करेंगे, यानी कि छठा, सातवां, आठवां, नवां और दसवां फंदा हम सीधे हाथ के सिलाई पे ले लेंगे और पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा फंदा हम उल्टे हाथ के सिलाई पे ले लेंगे। ध्यान दीजिए, हमें फली का मुंह लेफ्ट हैंड साइड की तरफ घुमाना है, इसलिए हमने शुरू के पांच फंदों को लेफ्ट हैंड साइड के सिलाई पे ले लिया और छठे से लेके दसवें फंदे को हम पीछे से घुमाते हुए इस तरह से उल्टे हाथ के सिलाई पे ले आएंगे। और इस तरह से सारे फंदों को उल्टे हाथ पे चढ़ाने के बाद हम शुरू के दस फंदे उल्टे और सीधे बुन देंगे। नवी सिलाई में एक बात का ध्यान ज़रूर रखें कि हमने फंदे बंद किए हैं और जाली नहीं डाली है, यानी कि जो हमने नवी सिलाई के शुरुआत में आपको बताया उन्हीं स्टेप्स को आपको वापस से रिपीट करना होगा और उसी तरह से उन्हीं स्टेप्स को रिपीट करते हुए आपको आपकी पूरी नवी सिलाई को ओवर करना होगा। इसके बाद दसवीं सिलाई आपको दूसरी सिलाई के जैसे उल्टी बनानी होगी। इसके बाद ग्यारहवीं सिलाई सीधी सिलाई है, तो अब हम आते हैं ग्यारहवीं सीधी सिलाई पर। इधर भी शुरू के दस फंदे उल्टे सीधे बुने जाएंगे।
और इस तरह से दस फंदे उल्टे सीधे बुनने के बाद हम इस तरह से इस फंदे को उतारेंगे और उल्टे हाथ के सिलाई पे ट्विस्ट करते हुए चढ़ा देंगे और फिर दो फंदों का एक फंदा ऊन आगे लाके आगे से कर देंगे। इसके बाद तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे और इसके बाद चौथे और पांचवें फंदे को हम दो का एक आगे से कर देंगे। इसके बाद वापस ऊन पीछे ले जाके दस फंदे उल्टे सीधे बुनेंगे और इस तरह से दस फंदे उल्टे सीधे बुनने के बाद ध्यान दीजिए यहाँ पे हमने फंदे बढ़ाए थे तो अब हम दो दो फंदे घटाते चलेंगे। इसके लिए हम इस फंदे को इस तरह से ट्विस्ट करते हुए वापस चढ़ाएंगे और दो फंदों का एक फंदा आगे से कर देंगे। इसके बाद तीन फंदे हम उल्टे बुनेंगे। इसके बाद जो चौथा पांचवा फंदा है उसे भी हम दो का एक कर देंगे आगे से। यानी कि ध्यान दीजिए यहाँ पे हमारे एक, दो, तीन, चार और पांच फंदे उल्टे हो गए। इसके बाद ऊन पीछे ले जाके दस फंदे उल्टे सीधे बुनेंगे। इस तरह से हमारी ग्यारहवीं सीधी सिलाई ओवर होती है। इस सिलाई को कंप्लीट करने के बाद बारहवीं सिलाई आपको वापस दूसरी सिलाई के जैसे प्लेन उल्टी बनानी होगी। इसके बाद हम आते हैं तेरहवीं सीधी सिलाई पर। इसमें भी शुरू के दस फंदे हम उल्टे सीधे बुनेंगे और इस तरह से दस फंदे उल्टे सीधे बुनने के बाद हम इस फंदे को इस तरह से उतारेंगे और ट्विस्ट करते हुए चढ़ा देंगे और फिर दो फंदों का एक फंदा कर देंगे। इसके बाद एक फंदा उल्टा बुनेंगे और फिर वापस दो फंदों का एक फंदा इस तरह से कर देंगे। इस तरह से आप देख सकते हो हमने तीन फंदे उल्टे बुन लिए। इसके बाद हमारी वापस केबल आ गई है तो हम दस फंदे सीधे उल्टे बुन देंगे। इस तरह से केबल के दस फंदे उल्टे सीधे बुनने के बाद हम ऊन आगे लाके इस तरह से फंदे को उतार के ट्विस्ट करेंगे और फिर दो फंदों का एक फंदा कर देंगे। इसके बाद एक फंदा उल्टा बुनेंगे और फिर वापस दो फंदों का एक फंदा करेंगे। इस तरह से हमने वापस तीन फंदे उल्टे बुन लिए। इसके बाद हम वापस से केबल के लिए दस फंदे उल्टे सीधे बुन देंगे।
और इस तरह से आपको आपकी पूरी तेरहवीं सिलाई को ओवर करना होगा। इसके बाद चौदहवीं सिलाई आपकी वापस दूसरी सिलाई के जैसे प्लेन उल्टी बुनी जाएगी। चौदह सिलाई कंप्लीट करने के बाद हम आते हैं पंद्रहवीं सीधी सिलाई पर। इस सिलाई में भी शुरू के दस फंदे उल्टे सीधे बुने जाएंगे। ध्यान दें, पंद्रहवीं सिलाई पहली सिलाई के जैसे ही बनाई जाएगी, बस पहली और पंद्रहवीं सिलाई में डिफरेंस ये होगा कि ये जो तीन फंदे हैं, हम यहाँ पे इन तीन फंदों का एक फंदा करेंगे। लेकिन तीन फंदों का एक फंदा करने से पहले हमें यहाँ पे जाली डालनी होगी। इसके लिए हम ऊन को इस तरह से लपेटेंगे और फिर तीन फंदों का एक फंदा करेंगे। ऐसा करने के बाद स्क्रीन पे बहुत ध्यान से देखिएगा, अब हमारे फंदे बराबर हो चुके हैं, यानी कि जो हमने पहले सिलाई में जितने फंदे डाले थे उतने के उतने फंदे हमारे यहाँ पे आ चुके हैं। इसके बाद हम वापस से जाली डालते हुए दस फंदे उल्टे सीधे बुनते जाएंगे। इस तरह से दस फंदे उल्टे सीधे बुनने के बाद हम वापस से ऊन आगे लाएंगे, उसको सिलाई पे इस तरह से लपेटेंगे और तीन फंदों का एक फंदा कर देंगे। इसके बाद ध्यान दीजिए, हम ऊन को आगे ही रखेंगे क्योंकि हमें फंदे के आगे पीछे जाली डालनी है, जैसा हमने पहली सिलाई में डाला था। तो हम इस तरह से जाली डालते हुए दस फंदे उल्टे सीधे बुन लेंगे। इस तरह से हमारी पंद्रहवीं सिलाई को हम ओवर करेंगे और सोलहवीं सिलाई आपको वापस दूसरी सिलाई के जैसे बनानी होगी। इसके बाद ध्यान दीजिए, सत्रहवीं सिलाई आपको तीसरी सिलाई के जैसे रिपीट करनी होगी और इसी तरह से इन्हीं स्टेप्स को रिपीट करते हुए आपको आपके पूरे डिज़ाइन को ओवर करना होगा। इस डिज़ाइन के कंप्लीट होने के बाद का फाइनल लुक बनने के बाद इस तरह से आएगा और यहीं पे हमारा आज का ट्यूटोरियल ओवर होता है। I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें एंड अगर चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much for watching, stay tuned and bye.